छोटी बहू ने किया बड़ी बहू को सर्दी में बेघर।
एक गाँव का घर, सास शांति देवी अपनी बड़ी बहू राधा के साथ बैठी है। राधा अपने मायके से बहुत साधारण है, लेकिन उसके व्यवहार में विनम्रता और समझदारी है।
राधा, मुझे लगता है कि भगवान ने मुझे सच्ची हीरा जैसी बहू दी है। तुमने घर का कितना अच्छा ख्याल रखा है। भगवान ऐसी बहू तो हर किसी घर में होनी चाहिए। माँ जी, ये तो मेरा कर्तव्य है। आप सबका ख्याल रखना ही मेरा असली काम है और मैं अपने फ़र्ज़ से कभी पीछे नहीं हटूँगी। ये मेरा आपसे वादा है।
शांति देवी अपनी बहू राधा को आशीर्वाद देती है।
भगवान तुझे हमेशा सदा सुहागन रखे और तू हमेशा ऐसे ही खुश रहे।
राधा अपनी सास से आशीर्वाद लेकर बहुत खुश होती है, जिसके बाद वो रसोई में जाती है और रसोई में खाना बनाने लगती है। उसका स्वभाव और उसकी सादगी पूरे घर का माहौल अच्छा बनाए हुए है। छोटी नंद सीमा वहाँ आकर उससे बात करती है।
भाभी, हर रोज इतनी मेहनत करती हो, थकती नहीं क्या? सारा काम आप अकेले ही कर लेती हो, किसी को परेशान भी नहीं होने देती हो। अरे सीमा, जब सबके चेहरे पर खुशी देखती हूँ तो थकान खुद ही गायब हो जाती है। मेहनत में ही तो सच्ची खुशी है, और पता है, मुझे मेहनत करने में कोई बुरा नहीं लगता। मैं तो मेहनत करके बहुत खुश हूँ। भगवान ऐसी मेहनत हर बहू को दे और वो अपने परिवार को इसी तरह खुश रखे।
रसोई के बाहर से जाते हुए शांति देवी ये सब सुन लेती है और उसे अपनी बड़ी बहू पर बहुत गर्व होता है। शांति देवी अपने कमरे में जाती है और खुशी खुशी अपने छोटे बेटे रमेश की पुरानी तस्वीर देखने लगती है। उन्होंने उसे कई महीनों से नहीं देखा था। वे ठंडी आते ही उसे याद करने लगती है।
रमेश भी कितने दिनों से घर नहीं आया। शायद इस बार सर्दियों में आ जाए। सर्दियों में मेरे छोटे बेटे रमेश को कितनी ठंड लगा करती थी। ठंड की वजह से वो बीमार भी पड़ जाया करता था। ना जाने शहर में वो किस तरह काम कर रहा होगा। बेचारा बीमार पड़ जाता होगा तो उसकी देखरेख करने के लिए कोई होगा भी या नहीं।
शांति देवी ऐसा सोचने के बाद अपने बेटे रमेश को फ़ोन करके उसे गाँव आने के लिए कहती है। फ़ोन के दूसरी तरफ़। हाँ माँ, कैसी हो?
बिल्कुल ठीक हूँ बेटा। सर्दियाँ शुरू होने वाली है। सोच रही हूँ इस बार तुम और नेहा गाँव आ जाओ। रमेश बेटा, दरअसल बात यह है कि मुझे तेरी बहुत याद आ रही है। तू शहर में क्या रह रहा है? वहाँ की ठंड तो और भी ज़्यादा होगी। बेटा तू गाँव आ जा।
अरे वाह, बिल्कुल माँ, हम जल्दी आएँगे। नेहा को भी सर्दियों में गाँव का मौसम पसंद है। आप हर साल फ़ोन करती हो, <laughs> पर मुझे टाइम नहीं मिल पाता। लेकिन इस बार मैंने सर्दियों में आने का पूरा प्लान बनाया हुआ है। <laughs> आप चिंता मत करो, मैं आपसे मिलने नेहा के साथ बहुत जल्द आने वाला हूँ। यह सुनकर शांति देवी के चेहरे पर मुस्कान आ जाती है और वो बहुत खुश हो जाती है। खुशी खुशी फ़ोन रख देती है। उधर शहर में रमेश अपनी पत्नी नेहा के साथ रहता है। रमेश गाँव जाने के लिए बहुत ज़्यादा उत्साहित हो जाता है। नेहा उसकी बातचीत सुनने के बाद थोड़ा झुंझला जाती है।
What rubbish, तुमने एक बार भी मुझसे पूछा? मुझे गाँव का माहौल बिल्कुल भी पसंद नहीं है। तुमने अपनी माँ से झूठ क्यों बोला? देखो मुझे गाँव में जाने का कोई इंटरेस्ट नहीं है, मैं तुम्हारे साथ कहीं नहीं जाने वाली।
अरे मेरी जान, गुस्सा क्यों हो रही हो? तुम्हें पता है सर्दियों में गांव का मौसम बहुत सुहावना लगता है। <laughs> बहुत अच्छा लगता है, देखना तुम्हें वहां का मौसम बहुत पसंद आएगा। रमेश प्यार से बात करके नेहा को गांव चलने के लिए मनाने की कोशिश करता है, लेकिन नेहा जाने के लिए आनाकानी करती है, लेकिन आखिर में मान जाती है। ऐसे ही कुछ दिन बाद नेहा और रमेश गांव पहुंचते हैं। नेहा महंगे कपड़ों और गहनों में लिपटी होती है। सभी परिवार वाले उसका स्वागत करते हैं, लेकिन नेहा का नखरा देखकर सभी अचंभित हो जाते हैं।
इस छोटे से गांव में तो कुछ भी अच्छा नहीं मिलता। सोच रही थी कि यहाँ थोड़ी परेशानी होगी, पर चलो देख लेते हैं। नेहा चिंता मत करो, यहाँ तुम्हारे लिए सारी सुविधाएं हैं, यहाँ तुम्हें किसी चीज की कमी नहीं होगी। मैं हूं ना, तुम्हें किसी भी चीज की परेशानी हो तो मुझे बता देना। अच्छा चलो देखते हैं। वैसे यहाँ की हालातों से तो कुछ ऐसा लग नहीं रहा।
नेहा की ऐसी बातें सभी को थोड़ी अटपटी लगती हैं, लेकिन फिर भी सब लोग शांति से उसका बहुत प्यार प्रेम से स्वागत करते हैं। लेकिन कुछ दिनों बाद नेहा देखती है कि सभी घर में राधा की तारीफ करते हैं, इससे वो अंदर ही अंदर जलने लगती है।
अरे ये इतनी साधारण राधा को सब क्यों इतना मानते हैं? मेरी इतनी अच्छी चीजें और पैसा देखकर भी किसी को मेरे बारे में कुछ खास कहना नहीं, जबकि मैं इस राधा से कितनी अमीर हूँ। जब देखो हर कोई उसका ही गुणगान गाता रहता है। लगता है कि इस बार राधा का कुछ तो करना ही पड़ेगा। अब घर की छोटी बहू हूँ, बड़ी बहू को इतने आराम से रहते हुए देख तो नहीं सकती।
उसी रात शांति देवी अपनी बड़ी बहू की तारीफ करती है।
हमारी बड़ी बहू इतनी काबिल तारीफ है कि जितनी तारीफें करो उतनी कम है। खाना बनाने में परफेक्ट, घर संभालने में परफेक्ट।
सही कहा माँ, भाभी बहुत अच्छा खाना बनाती है। नेहा तुम्हें भी इनफैक्ट बहुत कुछ सीखना चाहिए।
हाँ ये भी सही बात है, छोटी भाभी को बड़ी भाभी से काफी कुछ सीखने की जरूरत है।
यह सुनकर नेहा को गुस्सा आता है और वो बिना कुछ कहे गुस्से में वहां से अपने कमरे में चली जाती है। कुछ दिन बाद नेहा साथ शांति देवी के साथ बात करती है। वो चालाकी से शांति देवी की प्रॉपर्टी अपने नाम करवाने के लिए कहती है।
माँ जी अब आप बुजुर्ग हो गई हैं, घर की देखभाल भी सही से नहीं कर पाती। क्यों ना इस घर को आप मेरे नाम कर दीजिए ताकि मैं इस घर को संभाल सकूं। आप तो जानती हो ना मैं कितनी अमीर हूँ, कितना पैसा है मेरे पास। मुझे इन सब चीजों की रखवाली करनी बहुत अच्छे से आती है। पर बेटा मैं इस पर बाद में सोचूंगी, अभी तो सब कुछ ठीक चल रहा है। बिल्कुल, मैं जल्द ही तुम्हें मना लूंगी।
कुछ समय बाद नेहा सास को झूठे प्यार और झूठी देखभाल से अपने पक्ष में कर लेती है और प्रॉपर्टी अपने नाम करवा लेती है। प्रॉपर्टी अपने नाम करवाने के बाद नेहा घर के माहौल में बदलाव लाती है। राधा को हर छोटी बड़ी चीज के लिए ताने मारती रहती है।
राधा उर्फ चिठानी जी, इतनी ठंड में भी पुराने शॉल पहने घूम रही हो, तुम्हें थोड़ी बेहतर कपड़ों की जरूरत है। लेकिन क्या करूं, सब कुछ मेरे ही जिम्मे है।
नेहा, तुमने इस घर को अपने नाम करवा लिया, लेकिन घर के सदस्यों की जरूरत को समझो। सबकी जरूरतें समझी जाएंगी, तुम्हें छोड़कर। बताओ क्या ही कर लोगी तुम?
नेहा के इतना बोलने पर राधा कुछ नहीं बोलती। ठंडी तेज होती है और एक दिन नेहा राधा को घर से बाहर कर देती है। राधा अब एक टूटी फूटी झोपड़ी में रहने को मजबूर है। सास को यह देखकर दुख होता है, पर नेहा के डर से कुछ नहीं कर पाती।
माँ जी, अब मुझे यहाँ रहना है, कोई बात नहीं, मैं इस ठंड में भी जी लूंगी। बस आपका आशीर्वाद चाहिए जिससे मैं इन परेशानियों का सामना कर सकूं। मेरा आशीर्वाद हमेशा तुम्हारे साथ है बहू।
अब राधा बेचारी ठंडी में ठिठुरते हुए झोपड़ी में बैठी होती है। उसके पास सर्दी से बचने के लिए कपड़े भी नहीं होते। वो नेहा से कुछ पुराने कपड़े मांगने जाती है।
नेहा, ठंडी बढ़ती जा रही है, अगर तुम्हारे पास कोई पुराना शॉल या कंबल हो तो मुझे दे दो, ये ठंड मुझसे बर्दाश्त नहीं हो रही। क्या मेरे कपड़े तुम ही दो? ये तुम्हारे बस का नहीं है जिठानी जी, तुम्हें जैसे रहना है रहो, तुम्हें इस घर से एक तिनका भी नहीं मिलेगा।
सास शांति देवी राधा की हालत देखकर बहुत दुखी हो जाती है। अब वो घर के सभी सदस्यों को बुलाकर एक बड़ा फैसला करती हैं।
हम सबको राधा के साथ रहना चाहिए, उसके बिना ये घर अधूरा है। छोटी बहू ने जो किया सो किया, अगर उसे इस घर पर इतना ही घमंड है तो अब हम पूरा परिवार छोटी बहू को छोड़कर बड़ी बहू के साथ रहेगा। बिल्कुल माँ, मैं भी भाभी के साथ रहना चाहती हूँ, उनके पास रहने से अपनापन महसूस होता है।
इस तरह सारा परिवार राधा के साथ झोपड़ी में रहने का निर्णय लेता है। नेहा इस सबको देखकर हैरान रह जाती है।
ये सब मुझे छोड़कर उस झोपड़ी में रहने जा रहे हैं, क्या इन्हें मेरी कोई परवाह नहीं है?
राधा अपने परिवार को झोपड़ी में देखकर बहुत खुश होती है। वो सबका ध्यान रखने की कोशिश करती है। आज पड़ोस के लोगों से वो जरूरत के हिसाब से थोड़े गर्म कपड़े मांग लेती है, जिससे उनका थोड़ा बहुत गुजारा तो हो ही जाता है।
माँ जी, आप सबका यहाँ आना मेरे लिए सबसे बड़ी ताकत है। अब मेरे पास कुछ भी ना होकर भी मैं बहुत खुश हूँ।
नेहा अब घर में अकेली रह जाती है। वो खुद ही सारे काम करने की कोशिश करती है, लेकिन ठंडी में काम करते करते बीमार हो जाती है।
उफ, ये कितना मुश्किल है, इतनी ठंडी में अकेले सब करना नामुमकिन सा है। पता नहीं इस घर की बड़ी बहू ये सारे काम कैसे कर लेती थी।
अब नेहा अकेलापन महसूस करने लगी थी। अकेले ठंड में सारे काम करने से वो बीमार पड़ गई थी, जिसके चलते शांति देवी को नेहा की बीमारी की खबर मिलती है। वो राधा और सभी परिवार के साथ नेहा की देखभाल के लिए वापस घर लौट आती है।
नेहा, तुमसे गलती हुई है, पर परिवार को साथ रखना हमारा कर्तव्य है। राधा तुम्हारी देखभाल करेगी।
नेहा राधा की निस्वार्थ सेवा और प्यार को देखकर खुद को दोषी महसूस करती है और रोने लगती है।
जेठानी जी, मुझे माफ कर दो, मैंने तुम्हारे साथ बहुत गलत किया। मुझे तुम्हारे साथ ऐसा नहीं करना चाहिए था। तुम्हारी ही वजह से पूरा परिवार एकजुट है, इस बात का मुझे एहसास हो गया।
नेहा, माफ करने से मन शांत होता है। मैं तुम्हें माफ करती हूँ। परिवार में मनमुटाव ठीक नहीं है। वैसे भी तुम तो मेरी छोटी बहन जैसी हो।
सारा परिवार अब साथ में मिलकर एकजुट हो जाता है। नेहा का घमंड टूट जाता है और वो सभी से माफ़ी मांगती है।
माँ जी, सीमा और सब लोग मुझे माफ कर दें। मैंने पैसे के नशे में गलत किया। अब से सब मिलकर रहेंगे। एक परिवार क्या होता है, परिवार की ही मत क्या होती है, मुझे यहाँ रहकर समझ आया। और अकेलेपन से मैंने ये सीखा कि सबका साथ रहना बहुत जरूरी है। यही सच्चे परिवार की पहचान है बहू। अच्छा हुआ सही समय पर तुम्हें सारी चीजों की समझ पड़ गई। अब से तुम भी परिवार के साथ अच्छे से रहना। मेरी तुमसे बस यही प्रार्थना है।
पूरा परिवार एक बार फिर हँसी खुशी के साथ में रहने लगता है। नेहा को भी अपने किए पर पछतावा होता है और वो सभी की सेवा में लग जाती है। अब नेहा भी धीरे धीरे राधा की तरह परिवार को प्यार, प्रेम देना सीख जाती है और अब वो सभी के साथ खुशी खुशी रहती है और इसी के चलते उनकी ठंडी आराम से बीत जाती है। अमीर गरीब का फ़र्क कुछ लोग कभी भी नहीं भूलते। वो ये भूल जाते हैं कि भले उनके पास पैसा है, लेकिन पैसा होने के साथ साथ नियति और अच्छे मन का होना ज़रूरी है। नेहा के पास बहुत पैसा है और वो बहुत अमीर शहर की लड़की है, लेकिन फिर भी उसके मन में परिवार के लिए कोई प्यार नहीं है। वहीं राधा जितनी सरल, उतनी ही घर वालों को समेट के चलने वाली बहू है। तो आप बताइए, आपको इन दोनों में से किसका किरदार ज़्यादा अच्छा लगा और आपकी सर्दियाँ कैसी जा रही हैं?